नमस्कार आज हम अधिक बलबन कौन है कहानी के नाटक प्रस्तुत करने जा रही हूं कहानी में सूरच और हवा अपनी ताकत को लेकर बहस हो जाती है इसमें कौन शक्तिमान है और कौन जीता मालू है चलो हम दिखाते है एक बार हवा और सूरच में बहस चिट गई हवा ने सूरच से कहा मैं कुम से अधिक बलवान हूं सूरच ने हवा से कहा मुझ में तुम से ज्यादा ताकत है इतने में हवा की नजर एक आदमी पर पड़ी हवा ने कहा उतर बहस करने से कोई फाइदा नहीं है जो इस आदमी का कोट उतरवा दे वही ज्यादा बलवान है सूरच हवा की बात मान गया और कहा ठीक है था अपनी ताकत हवा ने अपनी ताकत दिखानी शुड़ू की आतमी की टोपी उठ गई पर कोट उसने अपने दोनों हातों से शरीज से लपेटे रखा और जल्दी जल्दी कोट के बटन बंद कर लिए हवा और जोर से चलने लगी आतमी आपनी ने चेही गिर पड़ा पर कोट उसके शरीर पर ही रहा अब हवा तक गिली थी सूरच ने कहा हवा अब तुम मेरी ताकत दीखो आदमी ने कोट के बटन कोल दी सूरच के गर्मी और बड़ी आदमी ने कोट उतार दिया और हाथ में लेकर चनने लगा सूरच ने कहा देखी मेरी ताकत उत्रवा दियाना कोट अब हवा ने सूरच को नमस्कार किया और खाहा मान गई थी मान गई तुम्हारी ताकत को अजया और दिया और खाहा हाँ